पुरानी दिल्ली का मशुहूर नहारी बल्ली मरान नहारी रेस्टूरेंट अब आपके शहर मुम्रावी आपको दिल्ली जाने की अब जरूरत नहीं जहां आपको मिलेगा बल्ली मरान इस्पेशल थाल, बॉंग नहारी, मतन नहारी, बफपाया, मतन भेजा तड़का नहारी, दिल्ली की डेक मटन चाप मसाले के साथ आपका पसंदिदा रोटी नान, लवासा नान, तंदूरी रोटी और कुल्चा भी मिलेगा हर एक स्वाद हमारी कहानी का हिस्सा है बल्ली मरान नहारी रेश्टूरेंट जो अब आपके शहर मुम्रा में है बे मिसाल स्वाद के साथ दिल को छू जाने वाला जो आपको हमेशा याद रहे बेतरीन सर्विस के साथ बल्ली मरान नहारी रेश्टूरेंट से आप घर वैठे फ्री आउडर कर सकते हैं महिस्ला मुदिर खान और आप दिख रहे हैं प्रहाटिंग चार साल की मासूम बच्ची के साथ रेप की घटना ने सब को जच्छोर कर रख दिया है आपको पता जी कि देश की राजधानी दिल्ली के थाना पांडो नगर इलाके में चार साल की मासूम बच्ची के साथ रेप की घटना सामने आई बच्ची को लाल बहादूर हॉस्पिटल से और इंडिया मेडिकल हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया बच्ची के हालत नाजुक बनी हुई थी वहीं अस्थानिये लोगों ने आरूपी की दुकान में तोड़ फोर भी कर डाली है और दुकान का सारा सामान खोली का दहनवारी जगा पर ले जाकर रख दिया है वहीं मीडिया रिपोर्ट के मताबिक दिल्ली पुलिस को सलिवार देर शाम जब जानकारी लगी कि चार साल की मासूम बच्ची के साथ रेप की घटना को अंजाम दिया गया है इसके बात पुलिस मौके पर पहुच कर बच्ची को लाल बहातूर होस्पिटल में भरती कराया था बताया जा रहा है कि पीडिक बच्ची ट्यूशन के लिए आरूपी अर्मान की बहन के घर पर पढ़ने जाती थी और इसी वज़े से ये पीडिक बच्ची आरूपी अर्मान को जानती थी पुलिस ने आरूपी अर्मान के खिलाफ पॉक्सो एक्ट और आईपी सी किधारा 376 के तहते फाया दच किया है और पुलिस ने आरूपी को ग्रफतार कर लिया है बच्ची को लाल बहादूर हॉस्पिटल से और इंडिया मेडिकल हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया गया था बच्ची के हालत बता जारा है नाजुक बनी हुई थी और फिलहाल इलाके में अब जो है शान्ती पूर महाल है बच्ची को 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 पच्छी हालत पैस नहीं है जुक कर दो